हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं company law. Company law के अंदर आज के इस लेक्चर के अंदर हम डायरेक्टर चैप्टर जो है उसको कंटिन्यू कर रहे हैं और हम टॉपिक जो है समझ रहे हैं वो है कमिटीज बाय बीओडी यानी कि Board of Directors. तो जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है वो कौन-कौन सी कमिटीज बनाता है जो उसके लिए काम करती है। यहां पर हम बात करते हैं कमिटीज बाय बीओडी। बीओडी मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। तो जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कमेटी बनाता है वो है टोटल 4, ठीक है। अब एक एक करके मैं इसके बारे में आपको बताता हूं, फिर हम नेक्स्ट स्लाइड में डिटेल में उसके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। सबसे फर्स्ट होती है Audit Committee, ठीक है, Audit Committee, इस पे लगता है सेक्शन नंबर 177, याद रहेगा। सेकंड नंबर जो आती है वो आता है Vigil Mechnasim, इस पे लगता है सेक्शन नंबर 177। एक्चुअल में एक, एक दूसरे से रिलेटेड ही होती है Audit Committee और Vigil Mechnasim, आगे मैं डिटेल में इनके बारे में आपको बताऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा nomination, nomination and remuneration committee, remuneration committee, इस पे जो लगता है वो लगता है सेक्शन नंबर 178। लास्ट एंड फाइनल है stakeholder relationship committee, relationship committee, इस पे जो लग रहा है वो है सेक्शन नंबर 178। ओके, जो एग्जाम पर्पज से ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इनमें से कोई भी एक कमेटी आपसे पूछी जा सकती है, उसके बारे में, उसकी एप्लीकेबिलिटी के बारे में, उसके फंक्शंस के बारे में आपको पूछा जा सकता है। Audit Committee जो है फर्स्ट नंबर हो गई, इस पे सेक्शन 177 लगता है। Vigil Mechnasim जो है सेकंड नंबर है, इस पे सेक्शन 177 लगता है। तो 177 सेक्शन के अंदर दो कमेटी है, और फिर है सेक्शन नंबर 178, इसके अंदर दो कमेटी है, एक है Nomination एंड Remuneration committee, एक Stakeholder relationship committee. एक और कमेटी है लेकिन उसको मैं यहां कवर नहीं करूंगा, वो है सेक्शन नंबर 135 की, वो है CSR, social responsibility, corporate social responsibility committee जो आती है वो, तो वो हम कभी और कहीं कवर करेंगे। अभी केवल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की इन कमिटीज के बारे में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि नोट्स तो आपको पता है मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन वहां पर ये नहीं होगा क्योंकि ये हट जाएगा, वहां जो टाइप की हुई चीजें हैं वही मिलेगी आपको, ठीक है।
तो ये आया हमारा सबसे first audit committee, section number 177। इसमें जो मेन मेन चीजें हैं मैं आपको बताता हूं। आइए सबसे पहले एप्लीकेबिलिटी, किस कंपनी को Audit Committee बनानी पड़ती है, किस कंपनी के बीओडी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को ऑडिट कंपनी बनानी पड़ती है। एवरी लिस्टेड पब्लिक कंपनी, हर पब्लिक कंपनी कैसी जो लिस्टेड है, कहां पर लिस्टेड है, स्टॉक एक्सचेंज मार्केट के अंदर। तो every listed public companies and हर लिस्टेड पब्लिक कंपनी, तो ये हो गया फर्स्ट। सेकंड और क्या है, public companies having a paid up share capital of 10 crore rupees. तो लिस्टेड पब्लिक कंपनी होनी चाहिए, लेकिन उसकी पेड अप शेयर कैपिटल कितनी होनी चाहिए, 10 करोड़ रुपए कम से कम, या फिर उससे ज्यादा। And a turnover of rupees 100 crore और मोर। तो तीन चीजें निकल के आई है। एक तो पब्लिक कंपनी होनी चाहिए लिस्टेड, पब्लिक कंपनी कैसी होनी चाहिए, listed. Second number PUSCE, PUSC paid up share capital, वो कितनी होनी चाहिए, वो होनी चाहिए आपकी 10 करोड़ या उससे ज्यादा। और टर्नओवर, टर्नओवर का मतलब क्या होता है, सेल्स, वो कितनी होनी चाहिए, 100 करोड़ या उससे ज्यादा। तो कोई पब्लिक कंपनी है, लिस्टेड है और उसकी पेड अप शेयर कैपिटल 10 करोड़ या उससे ज्यादा है, उसका टर्नओवर 100 करोड़ या उससे ज्यादा है, तो उसको Audit Committee बनानी पड़ेगी। एडिशनल ऑल पब्लिक कंपनी, एक तो ये कंडीशन हो गई। सेकंड ऑन क्या है, all public company which having aggregate outstanding loans, ऐसी कंपनी जिसने लोन ले रखे हैं और वो लोन अभी तक आउटस्टैंडिंग है, पे करने बाकी है, या डिबेंचर्स इशू कर रखे हैं उनका रिडम्पशन बाकी है, डिपॉजिट्स ले रखे हैं उनका पेमेंट बाकी है, और वो कितने 50 करोड़ से ज्यादा है। तो इन कंपनीज को जो इस क्राइटेरिया में आएगी उनको एक Audit Committee बनानी पड़ेगी। तो पब्लिक कंपनी लिस्टेड होनी चाहिए, पेड अप शेयर कैपिटल 10 करोड़ से ज्यादा, टर्नओवर 100 करोड़ से ज्यादा, और एडिशनल के अंदर जो आउटस्टैंडिंग लोन्स और डिबेंचर्स और डिपॉजिट्स जो है वो 50 करोड़ से अगर किसी कंपनी के ज्यादा है तो उन कंपनी को Audit Committee बिठानी पड़ेगी। Board of director audit committee बिठाएगा जो ऑडिट करेगा और उसको डिस्क्लोज करेगा बोर्ड की वेबसाइट पर। Okay, compositions of audit committee, audit committee का जो कंपोजिशन होगा, मतलब उस Audit Committee में जो मेंबर होंगे वो कौन होंगे। Committee as per companies act 2013 minimum 3 directors, कम से कम 3 डायरेक्टर होंगे with majority of independent director. लेकिन उसमें मेजोरिटी किसकी होनी चाहिए, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की। इसका मतलब 2 इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होंगे कम से कम और एक अदर डायरेक्टर हो सकता है, टोटल 3 डायरेक्टर होंगे। Member including the chairman of audit committee, इन 3 मेंबर के अंदर ही चेयरमैन भी शामिल है, should be able to read and understand financial statement, और उसको फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ने का और समझने का ज्ञान होना चाहिए। Okay, कंपोजिशन और दे रखा है, ये तो कंपोजिशन है companies act 2013 के हिसाब से, एक कंपोजिशन दे रखा है Audit Committee का एज पर क्लोज 49, क्लोज 49 के अंदर शायद सेबी का क्लोज है, उसके अंदर जो है लिस्टिंग एग्रीमेंट के अंदर जो क्लोज दे रखा है उसमें मिनिमम तीन डायरेक्टर होनी चाहिए, यहां पर भी बोला हुआ है तीन होनी चाहिए, लेकिन उसमें टू थर्ड क्या होनी चाहिए, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होनी चाहिए। वो भी ये भी बोल रहे हैं मेजोरिटी जो है वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की होनी चाहिए। मेंबर जो है वो फाइनेंशियली लिटरेट होने चाहिए, यानी कि फाइनेंशियली मतलब फाइनेंशियल नॉलेज होना चाहिए उनके पास में, और एटलीस्ट एक मेंबर ऐसा होना चाहिए जिसको एक्सपर्टीज होनी चाहिए किसकी, अकाउंटिंग की या फिर फाइनेंशियल मैनेजमेंट की एक्सपर्टीज होनी चाहिए, विशेषज्ञ होना चाहिए। तो ये Audit Committee कौन कौन सी कंपनी को बनानी पड़ती है और ऑडिट कंपनी का, Audit Committee का कंपोजिशन कैसे होगा वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम। फिर नेक्स्ट आता है हमारा Vigil Mechnasim. जो Vigil Mechnasim है उस पर सेक्शन नंबर 177 लगता है। ये थोड़ा सा उससे एडवांस है, किससे, Audit Committee से। जब Audit Committee चल रही है और उस समय हमें लगता है, मेंबर्स को लगता है ऐसा कि कुछ फ्रॉड या होने के चांसेस कंपनी में है, तब Vigil Mechnasim बिठाया जाता है, एक कमेटी बनाई जाती है जो उस फ्रॉड वगैरह की जांच करती है। ओके, जो Vigil Mechnasim होता है वो आपको सेफगार्ड प्रोवाइड करता है, और इसके अलावा it is a establish for director and employees to report their grievance and concern. जो आपके एम्प्लॉइज है, डायरेक्टर जो है वो रिपोर्ट देते हैं शिकायतों के बारे में, और जो भी फ्रॉड वगैरह होती है उसकी जांच की जाती है। अगर ऐसी संभावना हो तो Vigil Mechnasim को बिठाया जाता है। Rule seven of rule seven of companies meeting of board and its power rules 2014 describe करते हैं कि जो Vigil Mechnasim है वो हर लिस्टेड कंपनी को बनाना चाहिए जो इन शर्तों को पूरा करती है। कौन सी? Company which accept deposit from public. ऐसी कंपनी जिसने पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट कर रखे हैं, पब्लिक का पैसा उस कंपनी में लगा हुआ है, तो उसे Vigil Mechnasim बना, बनाना होता है। Companies which have borrowed money from bank, public financial institution excess of 50 crore. अगर उस कंपनी ने लोन ले रखा है बैंक से या पब्लिक जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उनसे कितना 50 करोड़ से ज्यादा का लोन है, या फिर पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट कर रखे हैं, तो ये रूल नंबर सेवन बोलता है कि उस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को Vigil Mechnasim बनाना, Vigil Mechnasim नाम की जो कमेटी है वो बनानी पड़ती है। जब board of director shall be nominated as a director play the role of audit committee for the purpose of vigil mechanism. जो Audit Committee का डायरेक्टर होगा वही Vigil Mechnasim को चलाएगा, उसकी रिपोर्टिंग करेगा। The aggregate person will have direct access with the chairperson and nominated director of audit committee. जो इसका डायरेक्टर होगा ना Vigil Mechnasim का, वो डायरेक्ट कनेक्शन होगा उसका, डायरेक्ट एसेस होगी उसकी चेयरपर्सन और Nominated director of the audit committee. जो Audit Committee का डायरेक्टर होगा ना उससे वो डायरेक्ट एसेस लेगा, ठीक है। The detail of establishment of such mechanism shall be disclose the company's website and the board report. जो बोर्ड रिपोर्ट होगी और जो कंपनी की वेबसाइट होगी उस पर Vigil Mechnasim जो, जो कमेटी है वो अपनी रिपोर्ट पब्लिश करेगा। अगर कुछ प्रॉब्लम होती है या आ, जो है पेनल्टी लगाई जा सकती है अगर जो रूल्स है उनको अगर फॉलो नहीं किया जाए तो, तो ये जो फाइन है ये एक लाख रुपए से पांच लाख रुपए तक का है हर ऑफिसर पर जो कि इस डिफॉल्ट में शामिल हैं, और इसके अलावा एक साल तक की जेल और पच्चीस हजार रुपए से एक लाख रुपए तक का जो है फाइन भी लगाया जा सकता है। तो जो ये पच्चीस हजार रुपए से लगाकर एक लाख रुपए तक का फाइन और या फिर एक साल की सजा, दोनों में से कोई एक या दोनों हो सकते हैं उस ऑफिसर को, हर ऑफिसर को जो उस कंपनी के डिफॉल्ट में शामिल था और जो कंपनी है उस पे एक लाख से पांच लाख रुपए तक की पेनल्टी लगाई जा सकती है as per section number 177 vigil mechanism के अंदर। ओके, ठीक, आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारी जो कमेटी है वो है Nomination एंड Remuneration committee. जैसे आपको नाम से पता चलता है Nomination एंड Remuneration, किसका Nomination किसका Remuneration, डायरेक्टर्स का, कि डायरेक्टर का Remuneration कितना होगा, मिनिमम मैक्सिमम, Nomination कैसे करेंगे, ये सब काम ये कमेटी करती है। ये कमेटी जो है किसको बनानी पड़ती है, एवरी लिस्टेड पब्लिक कंपनी जिसकी पेड अप शेयर कैपिटल कितनी हो दस करोड़ और टर्नओवर कितना हो सर सौ करोड़ से ज्यादा, और जो पब्लिक डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है या आउटस्टैंडिंग लोन डिबेंचर्स डिपॉजिट्स ले रखे हैं पचास करोड़ या उससे ज्यादा, तो ये सेम एज Audit Committee हो गया। जो इसकी एप्लीकेबिलिटी है वो हो गई सेम एज Audit Committee, है ना। Audit Committee में भी ये बताया था पब्लिक कंपनी लिस्टेड होनी चाहिए, पेड अप शेयर कैपिटल दस करोड़ या उससे ज्यादा होनी चाहिए और टर्नओवर सौ करोड़ या उससे ज्यादा होना चाहिए, लोन्स डिबेंचर्स अगर एक्सेप्ट कर रखे हैं तो पचास करोड़ या उससे ज्यादा के हैं तो उनको Audit Committee बनानी पड़ती थी, तो उनको Nomination एंड Remuneration committee भी बनाएगी जो डायरेक्टर के बारे में होगी कि डायरेक्टर का Remuneration Nomination वगैरह कैसे होगा। ओके, इसके जो मेंबर है वो कम से कम तीन नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होने चाहिए, out of which two shall be independent director and chairperson shall be an independent director. Total तीन है, मिनिमम, मिनिमम जो नंबर है वो तीन है, तीन में से दो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होने चाहिए, एक दूसरा हो सकता है, और जो चेयरपर्सन होगा ना वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ही चेयरपर्सन बनेगा इस कमेटी का। ओके, लास्ट एंड फाइनल है इसके बाद में हमारा stakeholder relationship committee, section number 178।
ये सेक्शन बोलता है a company which hold 1000 numbers of share holder, एक कंपनी जिस जो होल्ड करती है, state that a company which holds 1000 numbers of share holders, debenture holders, deposit holders and any other security holders any time during a financial year. किसी, किसी भी पिछले फाइनेंशियल ईयर के अंदर अगर 100 number of share holder, debenture holder, deposit holder या कोई भी होल्डर्स अगर वो होल्ड करती है तो उसको Stakeholder relationship committee बनानी पड़ेगी। Functions of corporate stakeholder relationship committee, इसके क्या फंक्शंस हैं? द कमिटी सेल रिसोल्व, क्या सोल्व करेगी? कंप्लेंट्स रिलेटेड टू ट्रांसफर और ट्रांसमिशन ऑफ शेयर्स, जो शेयर्स को ट्रांसफर किया जा रहा है या उनका ट्रांसमिशन किया जा रहा है उससे रिलेटेड जितनी भी शिकायतें हैं, कंप्लेंट्स है, उसको सॉल्व किया जाएगा। Non receipt of annual report, अगर किसी मेंबर को एनुअल रिपोर्ट नहीं मिली है तो उसको भेजी जाएगी। Non receipt of declare of dividend, अगर डिविडेंड डिक्लेयर नहीं किए हैं उसके ऊपर काम करेगी। जनरल मीटिंग टाइम पे हो रही है नहीं हो रही है उसके ऊपर काम करेगी। Approve issue of new duplicate certificates, जो शेयर होल्डर्स के आजकल तो सर्टिफिकेट जो है डीमेट अकाउंट में आते हैं, है ना, पहले जो फिजिकल फॉर्म में आते थे, तो न्यू डुप्लीकेट सर्टिफिकेट अगर किसी को चाहिए तो ये कमेटी इशू करती है। इसके अलावा जो सर्टिफिकेट है उस जो स्प्लिट वाले सर्टिफिकेट होते हैं, कंसोलिडेशन वाले होते हैं, रिन्यूअल वाले होते हैं, वो सारे ये अप्रूव करेगी। Approve transfer, transmission and dematerialisation, मैंने वही बोला था अभी, पहले डीमेट अकाउंट में नहीं होते थे जो शेयर्स फिजिकल फॉर्म में होते थे, आजकल डीमेट अकाउंट के अंदर हो जाते हैं, है ना, तो, आ, वर्चुअली होते हैं वो, तो वो सारा का सारा काम जो है ना ये, आ, शेयर्स के जो आपके रिसिप्ट हो गई या सर्टिफिकेट्स हो गए या डिविडेंड से रिलेटेड इश्यूज हो गए, कोई कंप्लेंट्स हो गई, वो सारे रूल्स, आ, सॉल्व करती है वो सारे प्रॉब्लम्स ये, आ, Stakeholder relationship committee. और इसके अंदर स्टेक होल्डर, आ, जो रिलेशनशिप कमेटी है इसके अंदर, आ, सेक्शन नंबर लगता है 178। तो आपको चारों कमेटी अच्छे से आई होप समझ में आ गई होगी। ये थोड़ा और पढ़ लेना अच्छे से और समझ में आ जाएगी। इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का नाम वही है जो हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है। यूट्यूब चैनल का नाम है CWG for b.com, तो टेलीग्राम चैनल का भी यही नाम। ओके, तो हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.